पदमावद में राजा रावल रतन सिंग का किरधार निभाने के बाद शाहित कपूर काफी खुश हैं लेकिन अब वो कुछ ऐसा करने वाले हैं जिससे जानने के बाद उनके फैंस हैरान रह जाएंगे यहां तक कि इस काम में उनका साथ सल्मान भी दे रहे हैं शाहित कपूर जल्द ही बती गुल मीटर चालू फिल्म में नजर आएंगे इस फिल्म में वो 20 साल के लड़के का किरधार निभाएंगे और इसके लिए उन्होंने अपना काम शुरू भी कर दिया है खबरों की माने तो इस फिल्म में वह एक वकील का रोल निभा रहे हैं जिसकी उम्र 20 साल है जिस वज़े से शाहिद इस वक्त अपना मेक ओवर करने में जुटे हैं एक खबर के मताबिक शाहिद के कॉस्ट्यम डिजाइनर निलांचल खोश और दर्शन जलन इस काम के लिए रात दिन एक कर रहे हैं इस बारे में प्रोड्यूजर प्रेना रोडा ने बताया इस फिल्म में शाहिद उत्राखंड के रोमैंटिक लड़के का किरधार ने भार रहे हैं जिस वजए से कॉस्ट्यम डिजाइनर उन्हें वकील का लुक देने के लिए कपड़ों के लिए फैब्रिक भी वही का मंगा रहे हैं इस फिल्म में शाहिद स्वेटर और जैकिट बहने हुए दिखाई देंगी क्योंकि फिल्म में सर्दीयू की लोकेशन दिखाई जाएगी इस फिल्म में शाहिद के लावा श्रधा कपूर और यामी गौतब मोख्य भूमिका में हैं इस फिल्म की शूटिंग उत्राखंड में 9 फरवरी से शुरू हो जाएगी जबकि यामी मार्च में शूटिंग का हिस्सा बनेंगी शाहिद के लोग की बात करें तो वह काफी अरसे बाद इसमें क्लीन शेव में नज़र आएंगे वही इसमें उनका साथ बॉलिवुड के टाइगर भी देंगे ऐसा इसलिए क्योंकि सल्मान जल्द ही अपनी फिल्म भारत की शूटिंग करने वाले हैं इस फिल्म में वो 18 साल के लड़के का रोल निभाएंगे ऐसे में ये देखना दिल्चस्प होगा कि अपने से आधी उम्रेके के धार को निभाना दोनों के लिए किसी बड़ी चुनौती से कम नहीं होगा कहा चारा है वत्ति गुल मीटर चालू में शारू खान के फिल्म जीरो की तरहां ही ग्राफिक्स का इस्तमाल किया जाएगा ऐसे में बॉलिवुड का ये नया ट्रेंड देखना फैंस के लिए भी एक्साइटिंग होगा